साथियों मैं जॉक्टर रिचावाईशने संभफ नेचर क्यूर हॉस्पिटिल से साथियों आज कर जो हमारा टॉपिक है वो है अमर्जनसी पॉइंट्स जी हां साथियों में बात करते हैं बिहोश को होश में लाने का पॉइंट्स यानि कभी बी कोई बात करते हैं तो एससे केस में क्या करें एक बहुत अचा मैं ओक्धिव बेहोश का प्रेशर देंगे जब आप कस कर स्टिमुलेट करेंगे इस पॉइंट को क्लॉक वाइस और अंची क्लॉक वाइस देखेगा कि जो व्यक्ति बेहोश हो गया था वो होश में आ जाएगा इसके अलावा यदि इतने से भी होश में ना आए तो एक पॉइंट और है यह पॉइ ही वीक्ति को होश में लाने के लिए माकसिमुम तो इसे से होश में आ जाएगे क्यूंकि practically warnings होता है भी वंजे से कोई बेहोश होता है लोग बीपी की वजे से बेहोश होते हैं अब कारन आपको नहीं पता यह सामने से ट्रीटमेंट की चो आप करें वेक्ति वहोश में आ ज जाहिए शांत मन से मतला है कि बहुत जबात करते वे भोजन नहीं करना चाहिए जब हमारी जू भोजनльी नहीं चाहिए घवी, जब आदा करते वे खाना क्ण kita ज़नुली में ँप में जल दिय jam, फोभी कड़ धियत क्न We contribute. वो धसका इतना ज़ादा होता है कि व्यक्ति, रिसेर्चेज बता रही है कि हजार दो हजार में से किसी एक की जान भी जा सकती है, क्योंकि उस समय आप सांस नहीं ले रहे होते हो, यदि वो अनकर बड़ा है और आपने सांस नहीं ले पाए, तो गत्थ हो जाएगी, लेकिन हम पीट कपता पाते हैं, बहुत कुछ करते हैं उसके लिए, तो एक बहुत अच्छा एमर्जिंसी पॉइंट, आएंगे स्मॉल फिंगर, स्मॉल फिंगर की जो टिप है, टिप उफ दे स्मॉल फिंगर, नेल के तरफ की, आप कस कर, स्मॉल फिंगर को कस कर ट्विस्ट करना है, आप लेफ्ट साइड की भी, राइट साइड की भी कर सकते हैं, आप कस कर जब स्मॉल फिंगर को ट्विस्ट करेंगे, तो देखेगा कि जो अन्न का कड़, श्वास नली में चला गया था, वो निकल जाएगा और normal breathing हो जाएगी व्यक्ति की और वो ठीक से फिर से सास देने लग जाएगा यह बहुत अच्छा emergency point है इसको जरूर आप याद रखें पीसरा साथियों कब भी ऐसो होता है कि हम नहारे होते हैं और पानी हमारे कान में चला जाता है या बारिश के समय में जो छोटी छोटे महीन महीन कीड़े हैं वो हमारे कान में चले जाते हैं अब क्या करें दिक्कत तो है पानी भी कान में चला गया कोई कीड़ा चला गया तो दिक्कत के बाद तो है यह कि कानों में वोचिस चलीगी तो अनीजिनस रहेगा हमें अब कैसे निकालें जो पानी चला गया है उसको कैसे निकालें जो कीड़ा चला गया है उसको कैसे निकालें तो जिस कान में लेफ्ट ये राइट जिस कान में कीड़ा गया है या पानी गया है उस कान में जो ये वला पॉइंट है आप कान की तरफ आए लेफ्ट साइड में ग पूरा का पूरा हमारा निकल जाएगा तो है ना इमर्जनसी पॉइंट इसके लघाएव एक पॉइंट है कि proclaimed angina की बात नहीं कर रहे हूँ हर्ट failure की बात आपको बंढ़ते हैं कि ढूसी को उस्कि घड़ात के हैं षाट कर घा सकते हैं आपको कसके दबा 2 बिल्कुल और बिल्कु बिल्कुल निशान बन चाहा है बिल्कुल चिंता은 मत करी आप किसी की जंदेगी बचा रहे हैं ये समझ लीजिए ठीक है ये एक्चली हार्ट का लिंड रिनेच पॉइंट है डॉक्टर और वॉल का पॉइंट है हार्ट का लिंड रिनेच पॉइंट है करने में कुछ नहीं जाता जिन्दिगी ही बचा लेंगे आप किसे की तो मैं बता रहे हूँ लेफ्ट साइट का करेंगे तो ज़्यादा बेनिफिश्यों होगा लेफ्ट ये राइट मैंसे लेफ्ट का करें और कस कर दबा दें मरीज का जिसको आपको लगता है की यह चीज़ हुई है कस कर दबाएं बहुत कस के दबाएं तो देखे का व्यक्ति होश में आ जाएगा इसके अलावा कोई आपके सामने किसी को पारलिसिस का अटेक बढ़ रहा हो अब क्या करें ऐसी कंडिशन में आप ऐसे फस्टिट क्या कर सकते हैं वो यह कि जितनी भी हमारे टिप्स हैं दसो हाथों की उंगलियां और दसो पैरों की उंगलियां इनके सबके टिप्स जैसे यह अंगुठा अंगुठा का टिप यह हुआ इंडेक्स फिंगर इंडेक्स फिंगर के टिप यह हुई middle finger इसके टिप ये हुई ring finger इसके टिप ये हुई small finger इसके टिप ये हुई ऐसे ही सभी सारी दसो उंगलियां हातों की दसो पैरों की सब के tips को कसकर stimulate करना है सब उंगलियों को कसकर जब आप twist करेंगे कसकर दबाएंगे तो देखेगा कि जो व्यक्ति को paralysis का attack पढ़ रहा था वो normal हो जाएगा रहत मिल जाएगी ये फॉस्टेट का point है फिर आप जाकी डॉक्टरोस को दिखाएं तो ये कुछ चीजे थी जो emergency से related थी मुझे लगा कि एक video बनाओ मैंने अलग लग भी videos बनाई हुई है लेकिन मुझे लगा कि मैं एक video में काफी चीजे दूँ ये part 1 बनाया है अब part 2 लेकर भी बहुत जल्दी ही आऊंगी इसमें और emergency points टालूंगी कि जिसमें जो सबके लिए beneficial होंगे तो साथ यों ये video को मैं यही पर end कर रही हूँ और आपसे विंदी करती हूँ कि आप इस video को like करें अधिक से अधिक share करें क्योंकि ये एक चीज़ ऐसी है कि जितनी ज़्यादा आप share करेंगे तो आप मददी दूसरों की कर रहे हैं क्योंकि तब एक भी emergency में आपसे ये बहुत सरी चीज़े काम आ जाएंगी किसी की जिन्दीगी बच सकती है तो जरूर मदद करें